हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Study hacks चैनल पे। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी english grammar की सीरीज चल रही है, जिसमें मैं आपको english grammar पढ़ा रहा हूँ एकदम बेसिक लेवल, ठीक है। तो अभी तक हमारी दो क्लास ऑलरेडी हो चुकी है बेसिक की, जिसमें मैंने आपको बताया था कि वर्ड क्या होते हैं, सिलेबल क्या होते हैं, सेंटेंस क्या होते हैं, different types of sentence, kinds of sentence, clauses क्या होते हैं, सारी चीजें मैंने आपको डिटेल में बता रखी है। अगर अभी तक आपने वो क्लासेस नहीं देखी है तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि इस सेशन के एंड होते ही आप वो क्लासेस भी देख लो Playlist से जाके, ठीक है। तो जैसा कि आपको मैंने फर्स्ट क्लास में एक पोएम बताया था, जिसके माध्यम से मैंने आपको partsofspeech याद करवाया था कि क्या वर्क करता है, तो आज हम उसी में से एक पढ़ने वाले हैं Noun के बारे में। तो आज एकदम बेसिक क्लास होगी Noun की, क्योंकि आज Noun का पार्ट 1 है। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं कि Noun होता क्या है, ठीक है। तो जब भी आप Noun का नाम सुनोगे तो आपके जहन में पहला सवाल यही आता है कि आखिर Noun होता क्या, व्हाट इज Noun, ठीक है। अगर आपको याद हो फर्स्ट क्लास तो मैंने आपको बताया था, पोएम का फर्स्ट लाइन ही था, every name is called Noun as field and fountain, street and town. तो जितने भी नाम है, जो भी नाम आप लेते हो वो सारे क्या है, Noun ही है, उसको संज्ञा ही कहा जाता है, ठीक है। ऐसा समझ सकते हो कि किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, गुण, जाति, भाव, क्रिया, द्रव्य आदि का ज्ञान कराने वाले शब्द या नाम को संज्ञा कहा जाता है, ठीक है। Noun के वजह से ही हम किसी भी वस्तु, व्यक्ति, स्थान और जाति के बारे में सही जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर हमें पता करना हो कि कोई बंदा जो है वो कलाकार है, ठीक है, तो हमें कैसे पता चला कि वो कलाकार है, क्योंकि हम Noun उसके लिए है कि कलाकार, जो बंदा पेंट करेगा, ड्राइंग बनाएगा, उसको हम क्या बोलेंगे, आर्टिस्ट बोलेंगे, ठीक है। तो Noun ही बता रहा है उसके कैरेक्टर के बारे में सही सही जानकारी कि आर्टिस्ट है तो उसका क्या काम है कि वो ड्राइंग्स बनाएगा, ठीक है। क्लाउन है तो उसका क्या काम है, कर्तव्य दिखाएगा, हमें हंसाएगा। एक्रोबैट है वो तरह तरह के कर्तव्य दिखाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें डिटेल नॉलेज हमें कैसे पता चल रही है, तो Noun के वजह से, ठीक है। तो संज्ञा के कारण ही हम किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान और जाति के बारे में सही जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, अगर हमें Noun पता होगा तो हम पता कर पाएँगे कि उस वस्तु का क्या मोल है, ठीक है, वो किस चीज के लिए यूज होता है। जैसे कि कार, जैसे ही आप कार सुनते हो तो आपको पता चल जाता है कि कार का यूज हम क्यों करते हैं। बाइसिकल, तो ये सब क्या है, संज्ञा ही, Noun ही है, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो गया हो कि Noun होता क्या है। लेकिन अभी भी आपके जहन में एक सवाल अभी भी होगा कि Noun तो हमें पता चल गया कि क्या होता है, लेकिन किसी सेंटेंस में हम Noun कौन सा है ये कैसे फाइंड कर पाएँगे, ठीक है। तो उसका भी सॉल्यूशन है नेक्स्ट स्लाइड में, ठीक है। तो कोई भी वर्ड हो जो आंसर करेगा इन क्वेश्चन का, ठीक है, व्हाट, हु, होम, सेंटेंस में अगर कोई भी वर्ड होगा, आप सेंटेंस से क्वेश्चन करना है, व्हाट क्या, हु कौन, होम किसे, तो आपको जो भी आंसर देगा, जो भी वर्ड आंसर देगा वही Noun होगा, ठीक है। आइए इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं।
ठीक है, और किसी को बोलते हो <clears throat> कि आप ऐसा समझो कि what is the best, our what is best, ठीक है, तो आप जैसे ही व्हाट का सवाल का जवाब देखोगे तो क्या आएगा, टीम आएगा। कौन बेस्ट है, तो टीम, तो टीम क्या है, Noun है। ठीक है, there are dash in the pond, ठीक है, आप उसको बताओ नहीं, बोलो कि तालाब में दो है। अब सामने वाला आपसे सवाल पूछेगा कि आखिर दो है क्या भाई, कुछ तो होगा दो, तो जो क्या का आंसर दे रहा है वही क्या है, Noun है। तो फिश यहाँ पे क्या है, Noun है। ठीक है, पॉन्ड भी Noun है। ठीक है, अ बैंड ऑफ म्यूजिशियंस, तो म्यूजिशियंस भी यहाँ पे क्या है, Noun है। ठीक है, तो जो भी सेंटेंस में व्हाट, हु, होम का आंसर दे रहा होगा वर्ड, वो सब क्या है, Noun है। ठीक है, हिज हेयर इज ब्लैक, उसका काला है, क्या काला है भाई, शर्ट काला है, आंख काला है, उसका लैपटॉप काला है, मोबाइल काला है, क्या काला है। ठीक है, उसका काला है बोलोगे तो सामने वाला आपसे सवाल पूछेगा, उस सवाल का जवाब कौन दे रहा है यहाँ पे, हेयर दे रहा है, तो हेयर क्या है यहाँ पे, Noun है। ठीक है, आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे काइंड ऑफ Noun की। ठीक है, तो कितने प्रकार के Noun होते हैं, तो सबसे पहले आप जान लो प्रॉपर Noun, जिसको बोलते हैं हिंदी में व्यक्तिवाचक संज्ञा। ठीक है, नेक्स्ट है कॉमन Noun, जिसको बोलते हैं जातिवाचक संज्ञा। नेक्स्ट है कलेक्टिव Noun, जिसको बोलते हैं समूहवाचक संज्ञा। नेक्स्ट है मटेरियल Noun, जिसको बोलते हैं द्रव्यवाचक संज्ञा। एब्स्ट्रैक्ट Noun भाववाचक संज्ञा। ठीक है, तो प्रॉपर Noun जब किसी भी चीज के बारे में एग्जैक्ट आपको पता चले, ठीक है, तो उसी को हम प्रॉपर Noun बोलते हैं। जैसे इंडियन, तो आपको पता चलेगा इंडियन वुमेन के बारे में ही बात कर रहा है। ठीक है, अगर किसी ने कह दिया वुमेन, ठीक है, तो ये आ जाएगा कॉमन Noun, क्योंकि वुमेन कॉमनली यूज हो रहा है वर्ड। अब आपको तो नहीं पता चलेगा कि कौन से वुमेन के बारे में बात हो रही है, पुर्तगीज है या फिर अमेरिकन है या चाइनीज है या इंडोनेशियन है, ये तो आपका क्लियर नहीं होगा। तो उसको क्लियर करता कौन, प्रॉपर Noun. जब आप प्रॉपर Noun का यूज करते हो तो आपको प्रॉपरली पता होता है कि किसकी बात की जा रही है। ठीक है, कॉमन Noun आपको एक कॉमन बता देता है कि कॉमनली हम इसे क्या कहते हैं। ठीक है, कलेक्टिव Noun क्या होता है कि ये एक कलेक्शन होता है। ठीक है, जो बताता है कि ऐसे लोग जो भी हैं, कॉमन जो भी हैं, इनका एक हमने कलेक्शन बनाया है, इनको हम एक नाम दे रहे हैं। ठीक है, जैसे ए गैंग ऑफ रॉबर्स। ठीक है, तो रॉबर्स क्या हो सकता है, कोई भी हो सकता है, हो सकता है इसका प्रॉपर नाम आपको पता होगा तो ये प्रॉपर Noun हो जाएगा। ठीक है, नहीं पता होगा तो आप बोलोगे थीफ्स है, रॉबर्स है, तो ये कॉमन हो गया। लेकिन जब आपने गैंग लगा दिया, ठीक है, तो ये एक कलेक्टिव Noun बन गया। ठीक है, मटेरियल Noun कौन सा हो गया, जो भी मटेरियल आप यूज करते हो, जैसे गोल्ड, मिल्क, राइस, ये सब मटेरियल जो आप यूज करते हो डे टू डे लाइफ में, वो क्या है, मटेरियल Noun है। ठीक है, ब्रेड, ये सब क्या है, मटेरियल Noun है।
बात कर लें एब्स्ट्रैक्ट Noun की, तो एब्स्ट्रैक्ट Noun कौन है? भाववाचक संज्ञा, जो आपका भाव व्यक्त करे, ठीक है, जिसे आप ना तो देख सकते हैं ना छू सकते हैं, उसको क्या कर सकते हैं? सिर्फ महसूस कर सकते हैं। जैसे एंगर, फ्रेंडशिप, ठीक है, इसको आप ना देख सकते हैं ना छू सकते हैं, ठीक है। आइए इसको डिटेल में जानते हैं आगे। तो सबसे पहले बात करेंगे कॉमन Noun के बारे में, ठीक है। तो अभी हम मैंने आपको बताया कि it is the name given in common to every person और थिंग ऑफ द सेम काइंड, ठीक। तो एक जैसे जो भी पर्सन होंगे या फिर कोई थिंग होगा, कोई वस्तु होगा, उसको जो एक नाम दिया जाता है उसी को बोलते हैं कॉमन Noun, ठीक है। जैसे कार, आपने कार बोला तो आपने ये मेंशन नहीं किया पार्टिकुलरली कि आपको कौन सी कार चाहिए। अगर आप किसी को बोलते हैं कि मेरे पास कार है, ठीक है, तो उसे ये नहीं पता चले कि एग्जैक्टली आपके पास कौन सी कार है, ऑडी है, मर्सिडीज है, कौन सा है, ठीक है। तो कार एक समूह के बारे में बता रहा है, ठीक है, कॉमन नाम बता रहा है आपको कि कॉमनली हम कार यूज करते हैं, जो भी चार चक्के वाले होते हैं, जैसे ऑडीज हो गए, बीएमडब्ल्यू हो गए, उनको हम कार बोलते हैं। हाउस बोल दिया किसी ने तो किसका हाउस आपको नहीं पता चलेगा। तो कॉमनली हमने जो बताया, कॉमन नाम बताया कि ये घर, ठीक है। जैसे डॉग बोल दिया किसी ने तो हमें ये नहीं पता किस ब्रीड के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। सारे ब्रीड को मिला के एक कॉमन नाम कर दिया डॉग, ठीक है। जैसे एग्जांपल देख लो, बॉय, गर्ल, टीचर, तो इससे आपको एग्जैक्ट नहीं पता चलेगा कि किस लड़के के बारे में बात हो रही है, किस लड़की के बारे में, किस टीचर के बारे में, ठीक है। तो हमें किसी का नाम पता नहीं था तो हमने उसको कलेक्टली क्या कर दिया, बॉय बोल दिया, गर्ल बोल दिया, टीचर बोल दिया, ठीक है, एक कॉमन नाम है उसके लिए। क्या होता है, इनका एक फिजिकल फॉर्म होता है और दीज आर टेंजिबल Noun, मतलब क्या है कि हम इन्हें छू, ये हमारे स्किन को छू सकते हैं, ठीक है। अगर कार को आप टच कर सकते हो, कार भी आपके स्किन से टच होगा, जब आप उसको टच करोगे तो वो भी आपके स्किन से टच होगा, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं टेंजिबल Noun. आइए इसके प्रॉपर्टीज के बारे में जान लेते हैं कि क्या क्या खास प्रॉपर्टीज हैं, कैसे कैसे हम इसको आगे डिस्क्राइब कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज की बात कर ले तो हम इसको क्लासीफाई करेंगे नंबर और जेंडर में, ठीक है। तो नंबर क्या क्या हो जाएगा, काउंटेबल, अनकाउंटेबल। काउंटेबल जिसको हम गिन सकते हैं, जिसकी गणना की जा सकती है, जो एक से दो हो सके। अनकाउंटेबल जिसकी गणना नहीं की जा सके, ठीक है। तो काउंटेबल में क्या क्या आ जाएगा, सिंगुलर और प्लूरल, ठीक है। सिंगुलर जो एक होगा, प्लूरल जो एक से अधिक होगा। और अनकाउंटेबल है जिसे गिन नहीं सकते तो कैसे पता चलेगा कि वो प्लूरल है क्या है, तो इसको हम कॉमनली सिंगुलर मान के ही चलते हैं, जिसे हम गिन नहीं सकते उसको हम सिंगुलर मान के चलते हैं। आइए एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि मैन, ठीक है, ये सिंगुलर है, वोमेन, एक औरत के बारे में बात हो रही है, एक पुरुष के बारे में बात हो रही है, आप बुक लिख लो, ठीक है, तो एक किताब के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो आप इसका प्लूरल भी बना सकते हो क्या, तो मैन का क्या है, मेन लिख सकते हो, बुक का क्या लिख सकते हो, बुक्स लिख सकते हो, वुमेन का क्या लिख सकते हो, वुमेन लिख सकते हो। बात कर ले अनकाउंटेबल की, तो आप क्या राइस को गिनते हो कि कितने दाने हैं? नहीं गिनते ना, इसको हम सिंगुलर में ही यूज करते हैं, तो राइस हो जाएगा, ठीक है। और क्या हो जाएगा, गोल्ड हो जाएगा। जितने भी मटेरियल होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, अनकाउंटेबल होते हैं, तो इनको हम सिंगुलर रूप में ही मानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात कर ले जेंडर, तो जेंडर के आधार पे हम उसको तय करते हैं कि मैस्कुलिन है या फेमिनाइन है या कॉमन है या न्यूटर है, ठीक है। तो मैस्कुलिन कौन होगा, जिसमें मैन वाला कैरेक्टर आएगा, ठीक है, मैन वाला कैरेक्टर शो करेगा, उसी को हम बोलेंगे मैस्कुलिन। तो क्या क्या हो सकते हैं एग्जाम्पल मैस्कुलिन में, आप देख लो मैन, ठीक है, मैन क्या हो जाएगा, मैस्कुलिन हो जाएगा। और बात कर लो फादर का, तो फादर भी क्या होगा, मैस्कुलिन हो जाएगा। फेमिनाइन की बात कर ले, जो क्या दिखा है, वोमेन इस कैरेक्टर दिखा है, ठीक है, उसी को फेमिनाइन बोलते हैं। तो आप इसको बोल सकते हो अंट, ठीक है, जो हमारी अंट होती है वो क्या होती है, फीमेल ही होती है, ठीक है। मदर बोल सकते हो, मदर भी क्या है, फीमेल है, तो मदर को भी आप इंक्लूड कर सकते हो फेमिनाइन में। जो भी फेमिनाइन है सारे आप इसमें एग्जाम्पल को इंक्लूड कर सकते हो। बात कर ले कॉमन की, ठीक है, कि कॉमन कौन सा होगा, तो कॉमन वो होगा जिसमें हम ये डिसाइड नहीं कर पाए कि मैन भी हो सकता है या वोमेन भी हो सकता है, मैस्कुलाइन भी हो सकते हैं, फेमिनाइन दोनों हो सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात कर ले जैसे कि पेरेंट की, ठीक है, तो पेरेंट में क्या आ जाते हैं, मदर भी आ जाते हैं और फादर भी आ जाते हैं, ठीक है। तो बात कर ले अगर हम पेरेंट की, तो पेरेंट में क्या हो सकता है, मदर भी आ सकती है, फादर भी आ सकते हैं, तो मैस्कुलिन भी हो सकता है, फेमिनाइन भी हो सकता है। तो पेरेंट हमने इसके लिए क्या किया, कॉमन नाम रख दिया, ठीक है। पेरेंट के अंदर कोई भी आ सकता है। अगर आप बात कर लो सिबलिंग्स की, तो सिबलिंग्स के अंदर भी कोई भी आ सकता है, ठीक है, ब्रदर भी आ सकता है और सिस्टर भी आ सकता है, तो मैस्कुलाइन फेमिनाइन दोनों, तो इसको हमने कॉमन नाम रख दिया। न्यूटर उसे कहेंगे जिसका हमें नाम अता पता कुछ नहीं पता होगा, ठीक है, कि मैस्कुलिन होगा फेमिनाइन होगा, हमें कोई अंदाजा नहीं होगा, ठीक है, तो उसको हम न्यूटर में रखेंगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल देख लो क्या हो सकता है, ट्री, पेड़ का हमें ये नहीं पता होता कि मैस्कुलिन क्या होगा फेमिनाइन क्या होगा, इसका हमें कुछ नहीं पता होता। तो ट्री को हमने किस क्या रखा, न्यूटर रखा। अगर आप बात कर लो चेयर की, तो चेयर भी क्या होगा, न्यूटर होगा। हमें चेयर का भी नहीं पता होगा मैस्कुलिन है फेमिनाइन है क्या है, नहीं है, ठीक है। आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं, आप बहुत सारे एग्जाम्पल ले सकते हैं खुद से भी, तो आपका प्रैक्टिस हो जाएगा अच्छे से। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे हम प्रॉपर Noun के बारे में, ठीक है। तो it is the name given to some particular person, thing और प्लेस, ठीक है। तो जो एक पार्टिकुलर नाम हम देते हैं किसी पर्सन को, प्लेस को या किसी थिंग को, उसी को हम कहते हैं प्रॉपर Noun. जैसे राम, राम एक प्रॉपर Noun है, ठीक है। बॉय के अंदर हमने बॉय कॉमन नाम था और राम की बात जैसे ही हमने की तो एक प्रॉपर पार्टिकुलर पर्सन के बारे में हम जान गए कि अच्छा वो लड़का कौन था, तो राम ही था। तो प्रॉपर Noun क्या करता है, एक पार्टिकुलर पर्सन या थिंग या प्लेस के बारे में बताता है। जैसे आपको बोला जाए इंडिया, तो आपको पता रहेगा कि वर्ल्ड में हमें कहाँ जाना है, इंडिया में जाना है, ठीक है। और इंडिया के अंदर किसी ने कह दिया आपको दिल्ली जाना है, तो आपको पार्टिकुलरली पता है कि आपको कहाँ जाना है, दिल्ली जाना है। तो दिल्ली, सानिया, इंडिया, जुपिटर, ये सब क्या है, प्रॉपर Noun है, ठीक है। प्रॉपर Noun की एक खास बात होती है कि उनके वर्ड का पहला जो लेटर होता है वो हमेशा क्या होता है, कैपिटल लेटर में होता है। जैसे दिल्ली का डी, सानिया का एस, इंडिया का आई, जुपिटर का जे, ठीक है, ज्यूस का जेड, ये सब क्या है, कैपिटल में। तो आप बड़ी आसानी से पहचान लोगे, जब आपको Noun पता चल जाएगा तब बड़ी आसानी से पहचान लोगे कि ये सब क्या है, प्रॉपर Noun है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई हो। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि प्रॉपर Noun को भी हम कैटेगराइज करेंगे नंबर और जेंडर पे। तो नंबर पे कौन कौन सा हो जाएगा, काउंटेबल और अनकाउंटेबल। काउंटेबल के अंदर क्या आएगा, सिंगुलर और प्लूरल, और अनकाउंटेबल के अंदर सिर्फ सिंगुलर, ठीक है। तो आइए जानते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। तो जैसे कि बात कर लो आप इंडिया की, इंडिया कह रहा हूं मैं, इंडियन की, ठीक है। तो आपको पता चलेगा एक इंडियन के बारे में बात कर रहा है। जैसे ऑडी कार है, ऑडी, तो आपको पता चलेगा कि एक ऑडी कार के बारे में बात हो रही है। तो आप इसका प्लूरल भी बना सकते हैं, कैसे, तो इंडियन को वो कहे तो इंडियंस, एक से अधिक भारतीय, ऑडीज, एक से अधिक ऑडीज हो जाएगी ऑडी का। बात कर ले अनकाउंटेबल की, तो अगर हम बात कर ले इंडिया की, ठीक है, भारत की, तो भारत क्या है, सिंगुलर है, ठीक है। अगर वर्ल्ड में भारत एक से अधिक तो है नहीं, ठीक है, तो भारत क्या है, एक ही है, तो ये अनकाउंटेबल और सिंगुलर में आ जाएगा। अमेरिका की बात कर लो, जो भी जितने भी कंट्रीज है सबको आप रख सकते हो अनकाउंटेबल में, और हमेशा क्या होंगे, सिंगुलर ही होंगे, कंसीडर किए जाएंगे, ठीक है। आप अमेरिका भी ले लो, ठीक है, अमेरिका, ठीक है, बात कर ले जेंडर के आधार पे हम इसको कैटेगरी करेंगे, मैस्कुलिन में, फेमिनाइन में, कॉमन में और न्यूटर में। ठीक है, बात कर ले मैस्कुलिन की, ठीक है, तो कुछ ऐसे नाम है जैसे कि राम। नाम सुनते ही आपको पता चलेगा कि क्या होगा, ये एक पुरुष ही होगा या लड़का होगा। ठीक है, आपके जहन में यही आएगा कि राम का नाम सुनते ही आएगा कि हाँ एक पुरुष है। ठीक है, अगर मैंने कह दिया जॉन, ठीक है, तो जॉन नाम सुनते ही आपके जहन में आएगा कि कोई क्या होगा, लड़का ही होगा, कोई मैस्कुलिन कैरेक्टर का ही बंदा होगा। ठीक है, वैसे ही फेमिनाइन में जैसे मैंने कह दिया सुरभि, तो सुरभि नाम समझ के आपको लग रहा होगा कि कोई फेमिनाइन कैरेक्टर की वोमेन होगी या गर्ल ही आएगी। ठीक है, ऐसा नहीं है कि कोई मेल प्रकट हो जाएगा, अगर किसी ने रख दिया हुआ नाम तो वो अलग बात है, लेकिन जनरली आपके माइंड में क्या आएगा कि सुरभि नाम है तो कोई गर्ल ही होगी। ठीक है, अगर मैंने कह दिया कोमल, ठीक है, तो जनरली आपके माइंड में तो कोमल नाम सुन के लड़की का ही जहन आएगा, लेकिन बहुत सारे लड़कों का नाम भी कोमल होता है। ठीक है, तो मैंने नाम रख दिया है, लेकिन ये हो सकता है कि विवाद में आ जाए कि कोमल नाम तो लड़कों का भी होता है, लेकिन जनरली जब आप नाम सुनोगे तो ये फेमिनाइन कैरेक्टर ही शो करता है। ठीक है, अगर बात कर ले कॉमन की, ठीक है, तो अगर आप बोल दो डॉक्टर, तो आपको तो ये नहीं पता चलेगा मैस्कुलाइन डॉक्टर है या फेमिनाइन डॉक्टर है, राम डॉक्टर बन रहा है या सुरभि बन रही है, आप ये नहीं कंसीडर कर पाओगे। ठीक है, तो एक कॉमन नाम दे दिया हमने कि डॉक्टर है। राम को भी डॉक्टर बोलते हैं, सुरभि को भी डॉक्टर बोलते हैं। अब ऐसा तो नहीं है कि डॉक्टर्स बोलते हैं कोई फेमिनाइन चीज हो। ठीक है, तो ये सब क्या है, कॉमन नाम। जैसे प्रो-, जो भी प्रोफेशन होगा तो वो एक कॉमन हो जाए, जैसे टीचर है, ठीक है, तो टीचर में फीमेल भी आ सकती है, मेल भी आ सकता है, वैसे ही डॉक्टर भी है। बात कर लें न्यूटर जेंडर की, जिसका जेंडर नहीं पता हो, जैसे कंट्री का नाम इंडिया, इंडिया का तो आपको जेंडर नहीं पता क्या है। ठीक है, या आप माउंटेन का नाम ले लो, हिमालय का नाम ले लो, ठीक है, द हिमालयाज, तो इससे आपको ये नहीं पता चलेगा ये सब क्या है, न्यूटर कैरेक्टर के हैं। ठीक है, इसका कोई मैस्कुलिन फेमिनाइन नहीं बनता है। ठीक है, ये न्यूटर कैरेक्टर में। ठीक, आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग। नेक्स्ट है कलेक्टिव Noun. तो ये क्या है, it is the name of collection of person and things treated and spoken together as a whole. ठीक है, तो ये नाम है कलेक्शन ऑफ पर्सन का या थिंग्स का, जिनको हम क्या एक जैसा ही ट्रीट करें। ठीक है, होल मान के चले। जैसा ऐसा समझो आप कि ये एक बॉय है, ठीक है, ये भी एक बॉय है, तो ये सब क्या है, लड़के, ठीक है। तो अभी आपको इनका नाम नहीं पता तो इनको क्या बोलोगे, बॉय बोलोगे। लेकिन हमने क्या किया, सारे लड़कों को बोला कि आप लोगों को क्या करना है, फुटबॉल खेलना है, ठीक है। तो फुटबॉल के लिए हमें क्या चाहिए, एक टीम चाहिए। तो मैंने इन सबको एक बॉक्स में डाला, इन सबको बाइंड किया, कलेक्टिवली इनको कहा कि अब तुम लोग क्या हो, एक टीम हो। तो ये जो कलेक्शन मैंने बनाया पर्सन्स का या किसी थिंग्स का कलेक्शन बनाऊँगा, ठीक है, जिनको हम एक मान के चलेंगे तो उन्हीं को बोलेंगे कलेक्टिव Noun, ठीक है। जैसे बहुत सारे क्रुक्स थे, उनको हमने एक कलेक्टिवली क्या कह दिया, a bunch of crook, bunch कह दिया, ठीक है। बास्केट ऑफ फ्रूट्स, ठीक है, तो बास्केट में हमने तरह तरह के बहुत सारे फ्रूट भर दिए। अब सबका नाम तो नहीं पता, तो हमने इसको क्या कह दिया, ए बास्केट ऑफ फ्रूट, ठीक है। तो जैसे कि फ्लीट, ठीक है, फ्लीट में एक तो होता नहीं, एक से अधिक होते हैं। जैसा क्लास, क्लास में एक बच्चे तो होते नहीं, एक से अधिक बच्चे होते हैं, लेकिन सब बच्चों को, लड़के भी होंगे लड़की भी होगी, तो उन सबको हमने एक घेरे में बंद कर दिया और उसको हमने क्या कहा कि ये एक क्लास है, ठीक है। कम्युन-, कमिटी, क्राउड, मॉब, ईटीसी, ये सब क्या है, कलेक्टिव Noun है, ठीक है। जनरली कलेक्टिव Noun का प्रयोग सिंगुलर में होता है, ठीक है। कलेक्टिव Noun जो भी होता है उनको हम जनरली सिंगुलर मान के चलते हैं, लेकिन इनको हम प्लूरल तभी मानते हैं जब मतभेद दर्शाया जाए। मतलब क्या है कि उसमें जितने भी सदस्य होंगे सबका मत अलग-अलग हो, ठीक है, सब अलग-अलग सोचते होंगे, ठीक है। जैसे एग्जांपल देखो, the team are divided over the issue of captaincy, ठीक है। तो टीम के अंदर बहुत सारे मेंबर थे, मान लो कि पाँच मेंबर थे, ठीक है। ये राम था, ये श्याम था, ये मोहन था, ठीक है। अब कैप्टनशिप के लिए लड़ाई हो गई, ठीक है। अगर सबने एक बात कहा होता कि नहीं मोहन को कैप्टन बनाना है तो चलो एक मत था, ठीक है, तो आप इसको सिंगुलर के रूप में यूज करते। लेकिन मोहन कह रहा है कि, ए, सोहन को कैप्टन बनाओ, सोहन कह रहा है कि राम को कैप्टन बनाओ, राम कह रहा है मोहन को कैप्टन बनाओ। तो अब तीनों का मत क्या है, अलग अलग है, तीनों का सोच अलग अलग है, ठीक है। तो तीनों क्या है, एक दूसरे में डिवाइडेड है। तो जहाँ पे भी मतभेद का आपको सेंस आएगा वहाँ पे हम कलेक्टिव Noun को प्लूरल के रूप में यूज करेंगे। जनरली ये क्या होता है, सिमिलर फॉर्म में यूज किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके प्रॉपर्टीज की। तो इसको भी कैटेगरी करेंगे नंबर के आधार पे और जेंडर के आधार पे, ठीक है। तो नंबर पे क्या क्या होगा, काउंटेबल और अनकाउंटेबल। काउंटेबल में होगा सिंगुलर और प्लूरल, अनकाउंटेबल क्या होगा, हमेशा सिंगुलर होगा, ठीक है। तो सिंगुलर क्या हो सकता है, एग्जांपल देख लो, टीम, ठीक है, एक टीम की बात हो रही है, आप इसका प्लूरल भी बना सकते हो, टीम्स। मैच होगी, कहीं पे क्रिकेट मैच होता है तो एक से अधिक टीम होती है, ठीक है, टीम के अंदर बहुत सारे लड़के होंगे, ठीक है। आर्मी, एक सेना की बात हो रही है, लेकिन हो सकता है दूसरे देश के भी सेना आए तो वहां पे हम क्या कहेंगे, आर्मीज बोलेंगे, तो इसका भी प्लूरल फॉर्म बनता है, ठीक है। बात कर लें अनकाउंटेबल सिंगुलर Noun की, तो इसमें आप बोल दो फर्नीचर। फर्नीचर क्या है, अनकाउंटेबल है, ठीक है। और इसका यूज हम क्या कैसे करते हैं, तो सिमिलर फॉर्म में ही करते हैं, ठीक है। और ज्वेलरी कह लो, ठीक है, ज्वेलरी भी क्या होगा, अनकाउंटेबल होगा। बात कर ले जेंडर, तो जेंडर में मैस्कुलिन, फेमिनाइन, कॉमन और न्यूटर में डिवाइड करते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल देख लो, मैस्कुलिन। अब देखो जैसे टीम है, तो टीम हमें कैसे पता चलेगा कि किसी टीम है तो मैस्कुलिन है या फेमिनाइन। हो सकता है कि लड़कों लड़कियों को मिला के टीम बनाया हो, ठीक है। तो हम टीम से क्या पता कर पाएंगे कि मैस्कुलिन के बारे में बात हो रही है या फेमिनाइन के बारे में हो रही है, तो नहीं, तो इसका मैस्कुलिन नहीं बनेगा, ठीक है। जब मैस्कुलिन नहीं बनेगा हम फेमिनाइन भी नहीं पता कर पाएंगे, तो फेमिनाइन भी नहीं होगा, ठीक है। जब मैस्कुलिन नहीं है, फेमिनाइन नहीं है, तो क्या हम बता पाएंगे कि ये कॉमन है? नहीं, तो इसमें भी क्या होगा, इसका भी कॉमन कुछ नहीं बनता है जेंडर में। तो ये जेंडर कौन सा होगा, इसके लिए जो जेंडर हम लोग यूज करेंगे वो कौन सा करेंगे, तो न्यूट्रल जेंडर यूज करेंगे, ठीक है। तो जो भी टीम है, टीम का तो कोई जेंडर नहीं होता है, कोई वो, वो मैस्कुलिन कैरेक्टर या फेमिनाइन कैरेक्टर ही नहीं दिखाता है टीम, टीम से हमें कुछ पता ही नहीं चलेगा, ठीक है, कि मेल है या फीमेल है। टीम टीम होता है, एक कलेक्शन है, तो इसका मैस्कुलिन, फेमिनाइन और कॉमन नहीं बनेगा। इसका क्या बनेगा, सिर्फ जेंडर में न्यूटर होगा। याद रखना, ये सब पॉइंट याद रखने वाली बात है। अगर आपको कहीं पे कलेक्टिव Noun दे दिया, ठीक है, और बोला कि इसका फेमिनाइन बताओ, मैस्कुलिन दिया हुआ फेमिनाइन बताओ, तो आप सरासर उसको गलत कर देना कि उसका कोई मैस्कुलाइन नहीं बनता, उसका कोई फेमिनाइन नहीं होता, ना उसका कोई कॉमन जेंडर होता है। वो क्या होता है, तो न्यूट्रल जेंडर होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एब्स्ट्रैक्ट Noun, ठीक है। तो बात कर ले एब्स्ट्रैक्ट Noun की, तो क्या होता है, it is the name of quality, idea, concept और स्टेट, ठीक है। तो ऐसे गुण, भाव, क्रिया एवं अवस्था को व्यक्त करता है जिन्हें छुआ नहीं जा सकता है, देखा नहीं जा सकता है, बल्कि केवल महसूस किया जा सकता है। जैसे कि ब्यूटी, ठीक है, सुंदरता को आप क्या कर सकते हो, महसूस कर सकते हो, ठीक है। यूथ, कोई कहेगा यूथ, तो यूथ को आप क्या कर सकते हो, महसूस कर सकते हो, उसको छू नहीं सकते ना, यूथ कहीं छूने की चीज नहीं है, ठीक है, कहीं देख नहीं सकते हो, ठीक है। ब्रेवरी, बहादुरी, बहादुरी कहीं दिखेगा नहीं, वो चीज है महसूस किया जाता है कि तुम बहुत अच्छा लड़े, तुम्हारे अंदर बहादुरी है, ठीक है। लेकिन बहादुरी को कोई देख रहा है कि तुम कितने बहादुर हो, नहीं देख पा रहा है ना। डेथ, तो इन सब चीज को, एंगर, इन सबको हम देख नहीं सकते, इनको सिर्फ महसूस किया जा सकता है, ठीक है। तो जैसे एग्जांपल देख लो, पीपल रिस्पेक्ट हिज सिंसियरिटी, तो उसके सिंसियरिटी को रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। सिंसियरिटी को ऐसा नहीं कि आप छू के देख रहे हो कि सिंसियरिटी कहाँ है, या आप देख नहीं पा रहे हो, उस भाव को सिर्फ आप देखते हो, ठीक है। जब आदमी गुस्सा होता है तो उसका कोई भाव होता है वो आपको फेस पे दिखता है। गुस्सा क्या है ये एकदम आप देख पाते हो ना छू पाते हो, वो सिर्फ महसूस करते हो, ठीक है। आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके प्रॉपर्टीज, ठीक है। तो नंबर और जेंडर में इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो नंबर में क्या क्या हो जाएगा, काउंटेबल और अनकाउंटेबल। काउंटेबल है तो सिंगुलर भी होगा और प्लूरल भी होगा, और अनकाउंटेबल है तो क्या होगा, सिंगुलर होगा, ठीक है। तो इसका काउंटेबल सिंगुलर बन सकता है, जैसे इवेंट, एक इवेंट होगा, ठीक है। इवेंट का प्लूरल भी बनता है, इवेंट्स। कहीं पे गए तो मान लो एक इवेंट हो रहा था, जैसे मान लो कि किसी एक स्कूल का इवेंट हो रहा था रेसिंग का, दूसरा इवेंट हो सकता है कि वो किस चीज का हो, तो वो स्लो साइकिलिंग का हो, तो बहुत सारे इवेंट एक साथ हो सकते हैं, तो इवेंट का प्लूरल बन सकता है इवेंट्स, ठीक है। बात कर लें अनकाउंटेबल का, ठीक है। तो जैसे कि एडवाइस, ठीक, जो सलाह होता है, ठीक है, उसको काउंट नहीं करते हो, उसको बनाते हो आप, सिंगुलर बना के ऐसे ए पीस ऑफ एडवाइस लिखते हो, ठीक। लेकिन जनरली इसका प्लूरल बनता नहीं है, ये अनकाउंटेबल ही होता है, एडवाइस को आप गिन नहीं सकते, ठीक है। हैप्पीनेस, क्या आप हैप्पीनेस को गिन सकते हो? नहीं ना, तो ये सब क्या है, अनकाउंटेबल है। और बात कर ले जेंडर की, तो जेंडर में मैस्कुलिन होगा, फेमिनाइन होगा, कॉमन होगा, न्यूट्रल होगा, ठीक है। तो क्या एब्स्ट्रैक्ट Noun का कोई मैस्कुलिन होगा? नहीं, कभी नहीं होगा, ठीक है। बहादुर तो लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है। बहादुर से कैसे पता चलेगा कि वो मैस्कुलिन कैरेक्टर का है या फेमिनाइन कैरेक्टर का है, ठीक है। तो फेमिनाइन कैरेक्टर भी नहीं होगा। जब मैस्कुलिन नहीं होगा, फेमिनाइन नहीं होगा, तो कॉमन कैरेक्टर भी नहीं होगा, कॉमन जेंडर भी नहीं होगा, ठीक है। तो किसमें हम रख देंगे, जब मैस्कुलिन नहीं होगा, फेमिनाइन नहीं होगा, कॉमन नहीं होगा, तो कौन सा बचा, ये हमारा न्यूट्रल, तो न्यूट्रल जेंडर हो सकता है इवेंट, ठीक है। इवेंट का ना मैस्कुलिन बनता है ना फेमिनाइन बनता है, तो ये क्या है, हमारा न्यूटर जेंडर है, एडवाइस को भी रख सकते हैं, जॉय, सॉरो, सबको रख सकते हैं, ठीक है। जैसे जॉय, इन सबको हम क्या कर सकते हैं, न्यूटर जेंडर में रख सकते हैं, ठीक है। आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है मटेरियल Noun, ठीक है। तो जैसे गोल्ड हो गया, कोल हो गया, वीट हो गया, टी हो गया, ये सब क्या है, मटेरियल Noun है, ठीक है। तो जितने भी अनकाउंटेबल कॉमन Noun होते हैं उनको हम मटेरियल Noun बोलते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैंने आपको बताया था, देख पा रहे होंगे। चलिए चलते हैं सबसे पहले वाले पे। जैसे कॉमन Noun में अनकाउंटेबल कॉमन Noun बताया था, जैसे राइस, गोल्ड, ये सब क्या है, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, मटेरियल Noun, ठीक है। यही सब क्या है हमारे मटेरियल Noun है, ठीक है। आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। क्या क्या है material, toothpaste, jewellery, money, rain, wheat, gold, coal, जितने भी मटेरियल आप यूज करते हो सारा का नाम मटेरियल Noun ही कहलाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है case of a noun. Noun कौन कौन से केस में आ सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ईजी है, एग्जांपल से समझो। जब अगर Noun सब्जेक्ट के रूप में यूज होता हो तो उसको हम बोलते हैं सब्जेक्टिव या नॉमिनेटिव केस, ठीक है। जब Noun यूज होगा ऑब्जेक्ट के रूप में तो उसको हम बोलेंगे ऑब्जेक्टिव या एसोसिएटिव केस, ठीक है। अगर जब पोजेशन दिखा रहा हो, Noun जब पोजेशन दिखा रहा होगा तो उसको हम बोलेंगे पोजेसिव या जेनेटिव केस, ठीक है। तो यही केसेज होते हैं Noun के, ठीक है। जनरली यही होते हैं। सब्जेक्ट के रूप में यूज होगा तो सब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्ट के रूप में होगा तो ऑब्जेक्टिव केस, पोजेशन के रूप में होगा तो पॉजेसिव केस। नाम से ही ये आपको बता देगा कि कहना क्या चाह रहा है, ठीक है। एक है केस इन एपोजिशन, ठीक है। तो एपोजिशन होता क्या, ठीक है। तो जब आप बिना कंजंक्शन का यूज किए हुए किसी Noun के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देते हो उसी को हम एपोजिशन कहते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख लो कि कोई बोलता है कि मोहन हैज बीन रिवार्डेड, ठीक है, मोहन को रिवार्ड दिया गया है, ठीक है, तो सब समझ आ जाता। लेकिन हमने क्या किया कि एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिया कि मोहन कौन, जो कैप्टन है हमारी टीम का, the captain of our team, इसी को बोलते हैं एपोजिशन, ठीक है। Apposition means placing near just, जैसे कि क्या है, as captain is placed after Mohan, it is a kind of descriptive expression not joined by any conjunction, ठीक है। एक डिस्क्रिप्टिव इंफॉर्मेशन आप देते हो Noun के बारे में जो किसी कंजंक्शन से नहीं जुड़ा होता, उसी को बोलते हैं एपोजिशन, ठीक है। आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी।
तो आगे बढ़ते हैं। तो आपके प्रैक्टिस के लिए मैंने कुछ वर्ड्स दिए हैं जो मैंने आज आपको पढ़ाए हैं। तो आपको इन सारे वर्ड्स को क्या करना है, अलग अलग करना है। किसमें, कि प्रॉपर Noun कौन सा है, कॉमन Noun कौन सा है, कलेक्टिव Noun कौन सा है, मटेरियल Noun कौन सा है और एब्स्ट्रैक्ट Noun कौन सा है, ठीक है। ताकि आपने जो भी पढ़ा है अगर आप इसको आसानी से कर पा रहे होगे अलग अलग, ठीक है, सबको कैटेगरी बाय अलग अलग आप छांट पा रहे होगे उन वर्ड्स में, तो आपका प्रैक्टिस हो जाएगा और आप आसानी से सारी चीजें समझ पाओगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आई होप आपको आज का क्लास बहुत ही अच्छा लगा होगा, ठीक है। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे और वीडियो को शेयर करना ना भूले अपने दोस्तों में जिन्हें english grammar पढ़ना है एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।